हेलो एवरीवन, मैं Mithun सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। यहां से आप कुछ इमेजेस देख सकते हो। पिछले दिन मैंने question of the day इन लोगों से पूछा था और इन्होंने आंसर किया था, इसलिए इनकी इमेज आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होगी। अगर आप भी अपनी फ़ोटो को यहाँ पे वीडियो में देखना चाहते हो अगले वीडियो में, तो आप लोग फटाफट जो आज का क्वेश्चन ऑफ the day होगा उसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। तो चलिए, ARMY PUBLIC SCHOOL की तैयारी के लिए अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है तो डेफिनेटली आपने ग्रेट वीडियो को चूज़ किया है और ग्रेट प्लेटफॉर्म को आपने सजेस्ट किया है अपने दोस्तों के बीच। नहीं किया है तो अभी आप कर दोगे। वीडियो को शेयर कर देना है, लाइक का बटन दब जाना चाहिए और कमेंट बॉक्स में आपके आंसर जरूर आने चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। Recently who has been appointed as the new director general of border security force. तो देखिए बीएसएफ का जो नया डीजी जो है किसे चुना गया है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना वो आप यहाँ से देख सकते हो। देखिए पहले मैं आपको एक इमेज दिखा दूँ, यहाँ से आप देख सकते हो ये इमेज पंकज कुमार सिंह की ये इमेज है और ये बीएसएफ के नए डीजी चुने गए हैं, याद रखिएगा। और एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट मैं बता दूं, बीएसएफ टोटल जो बॉर्डर की जो लेंथ है वो है 6300, इतने किलोमीटर की पेट्रोलिंग ये करती है, याद रखिएगा इस बात को। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, ये आप देख सकते हो। तो Pankaj Kumar Singh is the right answer. हम लोग जाएंगे किसके साथ, बी के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन is, यहाँ पे आप देख सकते हो नेक्स्ट क्वेश्चन है। देखिए एक्चुअली क्या है ना कि अभी इंडिया और चाइना एक दूसरे के बीच में रिलेशन बहुत ही ख़राब हो रखे हैं। दोनों देशों के बीच में जो है क्या है, बहुत ही डिस्प्यूट है, बॉर्डर डिस्प्यूट है, एलएसी है। एलओसी और एलएसी में क्या अंतर होता है, अगर आप कोई कमेंट करके बता दे तो बड़ा अच्छा लगेगा मुझे। देखिए यहाँ पे जो है ना ये एक लेक है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये लेक के कारण ही ज़्यादा समस्या दोनों देशों के बीच में आ रही है। तो इंडिया ने हाल में ही रिसेंटली सबसे जो हाईएस्ट मोटरेबल यानी कि एक रोड का कंस्ट्रक्शन किया है जहां पर जो है गाड़ियां आ जा सकती है। तो ये क्या है, दुनिया की सबसे ऊंची सड़क का नाम इसे दिया गया है। तो आपको बस बताना है लद्दाख में ये किस झील पर किया गया है। तो देखिए किस झील को जोड़ने के लिए हाईएस्ट मोटरेबल रोड का कंस्ट्रक्शन किया गया है जो कनेक्ट करेगा लद्दाख लेह को इस झील के साथ। तो देखिए डल झील, पेंगोंग झील, पुलकिट झील या केलूर झील। तो देखिए ये पेंगोंग झील है और अभी की जो अपडेट है दो दिन पहले चाइना ने इस पे ब्रिज बनाना शुरू कर दिया है। आप तो सिर्फ एक रोड बनाकर उ-, उसे कनेक्ट कर रहे हो, चाइना इसी झील के ऊपर जो है क्या करेगा, अब वो ब्रिज बनाना तैयार कर चुका है। तो देखिए इंडिया चाइना वॉर जो है एक नेक्स्ट लेवल पे जा चुका है। तो यहाँ से आप देखिए एक इमेज आपको दिखेगी, यहाँ पे वर्ल्ड्स हाईएस्ट मोटरेबल रोड, देखिए इसकी हाइट आप नोट कर सकते हो अपने पेन पेपर पे, 18,600 फीट पे ये जो है बनेगा, याद रखिएगा इस बात को। तो ये अच्छी खबर है कि फाइनली हम लोगों ने कनेक्टिविटी बढ़ाई है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हो पेंगोंग लेक में ये कनेक्ट हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यहाँ से देखिए एक प्लांट है, लिविंग प्लांट है जो कि एयर प्यूरीफायर का काम करता है। ये किस इंस्टीट्यूट के द्वारा डेवलप किया गया है आपको बताना है। तो देखिए IIT Delhi, IIT Ropar, IIT Madras या आईआईटी बॉम्बे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है आईआईटी दिल्ली भी नहीं है, आईआईटी मद्रास भी नहीं है, आईआईटी बॉम्बे भी नहीं है। राइट आंसर आपका है आईआईटी रोपर, यानी कि बी आपका करेक्ट आंसर है। देखिए आपको मैं इमेज दिखा देता हूं यहाँ से, ये इमेज आप देख सकते हो, ये प्यूरीफायर की, और ये जो है हमारे घर में जो इम्प्योर एयर है उसे क्या करता है, प्यूरीफाई करता है, जिसके कारण हम अच्छे से सांस ले पाएंगे। और ये आईआईटी रोपर के द्वारा क्या किया गया है, बनाया गया है, डेवलप किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को मैं बिल्कुल आसान भाषा में आपको समझा दूं। यहाँ पे देख लीजिए, न्यूरो सर्जरी में international life time achievement award से किसे जो है सम्मानित किया गया है? तो सोहनी शास्त्री, वेदांत शर्मा, शीला एम बजाज या बसंत कुमार मिश्रा। तो राइट आंसर है बसंत कुमार मिश्रा, यानी कि D is the correct answer. D के साथ आपको जाना है। यहाँ से आप बसंत कुमार की इमेज भी देख सकते हो। तो चलिए और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, उससे पहले एक छोटा सा प्रमोशन। अगर आपको ARMY PUBLIC SCHOOL के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए होंगे तो आप मुझे इंक्वायरी कर सकते हो। हंड्रेड रुपीज़ में मैं आपको सारे क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. अगर आपको मेरे द्वारा हैंड रिटन नोट्स चाहिए, क्योंकि मैंने ARMY PUBLIC SCHOOL खुद क्रैक किया है, तो आप मुझ पर रिलाई कर सकते हो और नोट्स को परचेज कर सकते हो। नहीं करना चाहते हो, क्लास को आगे देखना चाहते हो तो बढ़ेंगे, यहाँ से ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। इंस्टा पे at the rate I Mithun Singh पे फॉलो करके क्वेश्चन पूछ सकते हो पेपर के रिगार्डिंग और नोट्स के रिगार्डिंग। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से देखिए, अभी इंडिया के जो एक नेबरिंग कंट्री है ना, इसने हाल में ही अपने कंट्री में फूड इमरजेंसी को डिक्लेयर कर दिया है। अब देखिए फूड इमरजेंसी में क्या होता है ना कि आप अपने घरों में एक तय मात्रा से ज़्यादा की क्वांटिटी के सामान को नहीं रख सकते हो, दुकान में भी ज़्यादा सामानें नहीं रखी जा सकती। आप इतना समझ लो, यहाँ की जो आर्मी है वो जो है इसे पेट्रोलिंग कर रही है खाने को, यानी कि देश में जो है खाने की कमी हो गई है, इतनी गड़बड़ सिचुएशन वहाँ पे है अभी फ़िलहाल के लिए। तो ऐसे चीज़ों को आप समझ सकते हो। तो ये सिचुएशन कहाँ पे आया है, तो देखिए ये सिचुएशन भूटान में भी नहीं आया है, म्यांमार में भी नहीं आया है, अफगानिस्तान में भी नहीं आया है, ये आया है आपका श्रीलंका में, हमारे ठीक नीचे। अब मैं आपको दो तीन चीज़ें और बता दूं। देखिए भूटान में राजा का शासन चलता है, राजा की पावर है, यहाँ पे मोनार्की है, लेकिन वो कहने को तो डेमोक्रेसी की प्रक्रिया को कर रहे हैं, बट भूटान में अभी भी क्या है, मोनार्की है।
और म्यांमार में अभी मिलिट्री कू हुआ है। जी हाँ, मिलिट्री कू इसे मत पढ़ लेना आप, मिलिट्री कू ही इसे पढ़ते हैं। तो मिलिट्री कू हुआ है यहाँ पे भूटान में, ये सॉरी म्यांमार में। और अफगानिस्तान में फिर से तालिबान वापस लौट चुका है, यानी कि डेमोक्रेसी का गला यहाँ भी घोटा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ से देख लीजिए, अब श्रीलंका से क्वेश्चन कैसे बनेंगे। श्रीलंका से क्वेश्चन बनेगा, आपको यहाँ के प्रेसिडेंट, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर का नाम फटाफट कमेंट करके बता देना है और सारे लोग उस कमेंट को लाइक कर दें जो भी आंसर करें। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए, उस कंट्री का आपको नाम मेंशन करना है जिसने बंगाल की खाड़ी में कृषि विशेषज्ञों की बहु क्षेत्रीय तकनीक और आर्थिक सहयोग पहल की आठवीं बैठक की मेजबानी की है। तो वो कौन सा कंट्री है जिसने ये जो सिचुएशन है multi sectoral technical and economic cooperation के लिए, तो देखिए बिम्स्टेक का जो है, बिम्स्टेक की जो, जो होस्टिंग है वो किस कंट्री ने की है? नेपाल ने, श्रीलंका में, श्रीलंका ने या चाइना ने या भारत ने? तो देखिए यहाँ से आपको इमेज दिखाई पड़ेगी, यहाँ से आप देख सकते हो इंडिया, इंडिया ने इसे क्या किया था, होस्ट किया था। तो इस बात को आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The Y break break is a 5 minute yoga protocol application with the focus on a working professional launched by the which ministry. तो देखिए एक वाई ब्रेक नाम का एक 5 मिनट का योगा प्रोटोकॉल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। यह जो है अगर आप प्रोफेशनल हो उसके लिए ये बनाया गया है। तो आपको बताना है कि यह किस डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया गया है। Ministry of AYUSH, ministry of youth affairs and sports, ministry of health and family welfare and ministry of women and child development. तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ना, यहाँ से आप देख लीजिए आयुष मिनिस्टर, यानी कि कुल मिलाकर हेल्थ डिपार्टमेंट में डिपार्टमेंट ने यह एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। यहाँ से आप देख सकते हो इसकी इमेज, लोगो, आप चाहो तो गूगल प्ले स्टोर पे इसे डाउनलोड कर सकते हो। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए एक्चुअली ये क्वेश्चन ठीक से आया नहीं है, हम लोग आगे बढ़ेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन is, अब यहाँ से आपको दिखेगा एडिडास ने अपने स्टे इन प्ले अभियान की शुरुआत के लिए किसे चुना है। देखिए स्टे इन प्ले कैंपेनिंग इनकी जो है एक आई हुई है, किसे इसे अपॉइंट किया गया है, किसे जो है चुना गया है? पीवी सिंधु, साक्षी मलिक, मीराबाई चानू या हिमा दास के द्वारा। देखिए मीराबाई चानू वो पहली महिला थी जिन्होंने ओलंपिक में हम लोगों के लिए मेडल लेकर आई थी, ये सिल्वर मेडल इन्होंने जीता था। तो देखिए मीराबाई चानू को ही जो है एडिडास ने स्टे इन प्ले का कैंपेनिंग का जो है पार्टिसिपेशन के लिए इन्हें चुना गया है। चलिए आगे बढ़ेंगे, उससे पहले आपको मैं बता दूं कुछ क्विक पॉइंट्स हैं जो हम लोग पढ़ेंगे। देखिए which state government has recently announced to set up a spike park in, देखिए ये जो सेटअप किया गया है स्पाइस पार्क, ये कर्नाटका के द्वारा सेटअप किया जाएगा, तो याद रखिएगा इस बात को। Which state government has recently appointed Avani Lekhara, देखिए इन्होंने भी क्या है हम लोगों के लिए मेडल जीता था, याद रखिएगा पैरा ओलंपिक में इन्होंने बहुत सारे मेडल जीते थे और इन्हें जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है बेटी पढ़ाओ बेटी बेटी बचाओ स्कीम का, कहाँ का, राजस्थान का, याद रखिएगा इस बात को। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। Which country has recently reported the first death due to the Pfizer, Pfizer vaccine. देखिए मॉडर्ना की जो फ-, ये फाइजर वैक्सीन है जिसके लगने के कारण जो है मौत हुई है वो न्यूजीलैंड में हुई है। न्यूजीलैंड एक टाइम पे ऐसा कंट्री था जहाँ पे एक भी कोविड का केस नहीं था। आगे बढ़ेंगे उससे पहले क्वेश्चन ऑफ द डे की बात कर लेते हैं। आपको अब बताना है कि श्रीलंका के प्रेसिडेंट कौन हैं। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आपको बताना है चाइना में किस पार्टी की शासन चलती है, वहाँ पे रूलिंग पार्टी का नाम क्या है। थर्ड क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, आपको बताना है पाकिस्तान के प्रेसिडेंट कौन हैं। पाकिस्तान के प्रेसिडेंट का नाम आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। और एक इतना ही रहने देते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much for watching this video, have a good day.